Overall bodybuilding champ and presented to your new IFBB Pro, Michael Krizo.
Welcome back to bodybuilding TV guys, एक बार फिर से आपका स्वागत है bodybuilding tv पे। आज काफ़ी सारे अपडेट्स आ रहे हैं दोस्तों बॉडी बिल्डिंग की दुनिया से, तो वीडियो आखिर तक जरूर देखना और अगर नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब करो यार, और नीचे जो लाल बटन है सब्सक्राइब वाला उसको जरूर दबा दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना दोस्तों इस वीडियो को, वीडियो को लाइक कीजिए। शुरुआत करते हैं हमारे फर्स्ट फिजिक अपडेट से। इंटरनेशनल अपडेट आ रही है निकोलस वॉकर का। nick walker का ये 10 weeks out recent physique update दोस्तों हम आपके लिए लाए हैं इस वीडियो में। आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त लग रही है उनकी फिजिक, ओवरऑल बॉडी का फिजिक अपडेट उन्होंने शेयर किया दोस्तों। लेग्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और काफ़ी अच्छी डिफाइन उनकी सेपरेशन दिखाई दे रही है लेग्स में। अपर बॉडी उतनी ज़्यादा कंडीशन नहीं, बट अभी 10 वीक्स बचे हैं, काफ़ी ज़्यादा टाइम है उनके पास अपनी कंडीशन को अच्छा बनाने के लिए और 10 वीक्स के बाद देखना पड़ेगा किस तरह की फिजिक लाते हैं निकोलस वॉकर मिस्टर ओलंपिया में। आप इनके फ़ैन हो या नहीं मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। फिजिक के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों। ये अपडेट आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। नेक्स्ट अपडेट है Iain valliere का, ये भी इनका 10 weeks out recent physique update है। काफ़ी अच्छी लग रही है फिजिक, ओवरऑल काफ़ी अच्छी कंडीशन लग रही है उनके लेग्स में। आप देख सकते हैं क्वाड्स में काफ़ी अच्छा डीप सेपरेशन दिखाई दे रहा है, मिड सेक्शन उनका काफ़ी अच्छा है। फ्रंट लैट स्प्रेड का ये पोज दोस्तों काफ़ी बेहतरीन दिख रहा है Iain valliere का। आप देख सकते हैं इस फोटो में उनके ग्लूट्स के सेपरेशन कितने ज़बरदस्त दिख रहे हैं, फाइबर्स दिख रहे हैं ग्लूट्स में। अभी से 10 वीक्स बचे हैं, इस बार की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा तगड़ी आएगी मिस्टर ओलंपिया में Iain valliere की, ऐसा उनका कहना है। और अभी से 10 वीक्स आउट लग रहा है कि उनकी कंडीशन काफ़ी ज़बरदस्त रहने वाली है। इनका ये फिजिकल अपडेट आपको कैसा लगा दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, तो वो आ रहा है Michael krizo की तरफ से। तो सो फाइनली Michael krizo फिर से बन चुके हैं प्रो, मतलब जो पहले लीग में वो कम्पीट करते थे उसमें तो प्रो एथलीट थे ही, बट ifbb में उनको अमेच्योर शो में प्रो कार्ड जीत के प्रो बनना था। अभी फाइनली वो, वो प्रो बन चुके हैं। amateur olympia Italy में उन्होंने प्रो कार्ड जीत चुके हैं दोस्तों, और काफ़ी आसान था उनके लिए ये प्रो शो जीतना। और मेरे हिसाब से वो हंड्रेड परसेंट उनका उन्होंने पोटेंशियल दिखाया नहीं और उनको पीक करने की ज़रूरत भी नहीं थी, क्योंकि इतना ज़्यादा डिफरेंस आप देख सकते हैं दो तीनों एथलीट्स में कितना ज़्यादा ज़मीन आसमान का ये डिफरेंस है। और Michael krizo एक अलग ही लेवल के एथलीट है और अभी उनको इतना आसान था प्रो शो, प्रो कार्ड जीतना, बट प्रो शो जीतना थोड़ा सा मुश्किल होगा, वहाँ पे वो ज़रूर पीक करेंगे दोस्तों। 28 अक्टूबर से 30 अक्टूबर के बीच में रहेगा ये कंपटीशन एलविस प्रैक प्रो, और इसमें ज़रूर Michael krizo की 100 परसेंट पोटेंशियल वाली फिजिक देखने को मिलेगी दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं उनकी उस फिजिक को देखने के लिए और एक प्रो शो में जीतने के लिए उनको उस प्रो लेवल की प्रो कंडीशन लाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत रहेगी। इस कंपटीशन में भी काफ़ी अच्छे लग रहे थे, काफ़ी बड़े लग रहे थे बाकी एथलीट से, बट कंडीशन उतनी उनकी अच्छी नहीं। उनकी काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन देख चुका हूँ मैं उनके जो पुरानी लीग थी उस कंपटीशन में, उस कंपटीशन में काफ़ी तगड़ी फिजिक लेके आते थे, काफ़ी अच्छी कंडीशन लेके आते थे। इस कंपटीशन में भी उन्होंने काफ़ी अच्छी साइज़ लाई, बट कंडीशन थोड़ी लैक करके मैं मुझे लगता है सेवेंटी टू एटी परसेंट रही होगी उनकी इस फिजिक की कंडीशन, बट हंड्रेड परसेंट उन्होंने नहीं दिया इस कॉम्पिटिशन में। बस देखना ये है कि आने वाले एल्विस प्रैक प्रो में कितनी ज़बरदस्त कंडीशन लाते हैं और कौन-कौन से प्रो शो वाले प्रो एथलीट उस कंपटीशन में कम्पीट करेंगे बॉडी बिल्डिंग डिवीजन में इनके साथ, वो देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। और अगर कोई बड़ा एथलीट आता है मिस्टर ओलंपिया में जो खेल चुका है तो इनके साथ काफ़ी ज़बरदस्त तगड़ी कॉम्पिटिशन रहेगी, मज़ा काफ़ी आएगा। आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड हो इनको प्रो शो में देखने के लिए मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, तो वो आ रहा है mimoh yuvraj का ये रिसेंट फिजिक अपडेट। कैप्शन में लिखते हैं 22 days out, time to switch gear, road to Olympia. सीधा रोड टू ओलंपिया का हैशटैग डाला है mimoh yuvraj ने और काफ़ी अच्छी लग रही है उनकी फिजिक्स, स्पेशली जो मिड सेक्शन है काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन के साथ काफ़ी अच्छे लगते हैं उनके एब्स और ऑब्लिक्स का, ऑब्लिक्स के मसल भी काफ़ी ज़्यादा कंडीशन और अच्छे लग रहे हैं, शोल्डर्स काफ़ी अच्छे राउंडेड लग रहे हैं। mimoh yuvraj का जो स्ट्रक्चर है काफ़ी तगड़ा लगता है मुझे। और बस 22 डेज बचे हैं तो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट का लेवल बढ़ चुका है इंडिया के प्रो शो के लिए। दोस्तों मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, आप आ रहे हो कि नहीं कॉम्पिटिशन में मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए और आप कितने एक्साइटेड हो उसको भी लिखना ना भूलिए। अब बात करेंगे इंडिया के best IFBB pro men's physique athlete Bhuwan Chauhan का ये रिसेंट फिजिक अपडेट दोस्तों उन्होंने शेयर किया हमारे साथ। इन फोटोज़ में शायद किसी ब्रांड का प्रमोशन करने के लिए फ़ोटोशूट शुरू था, उस तरह की ये फ़ोटोज़ है, बट इसमें फिजिक अपडेट आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा तगड़ा लग रहा है। सेवन डेज़ बचे हैं और पीक वीक में आने वाले हैं bhuwan chauhan और बहुत ही कंडीशन अच्छी लग रही है उनकी, स्पेशली मिड सेक्शन में आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त कंडीशन है। ऑब्लिक्स के मसल काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, मिड सेक्शन काफ़ी तगड़ा लग रहा है। bhuwan chauhan ओवरऑल बॉडी और सिमेट्री काफ़ी तगड़ी लाते हैं अपनी फिजिक की। और बस अब सेवन डेज़ बाद उनको स्टेज पे देखने को मिलेगा दोस्तों। और इंडिया के इंडिया के प्रो शो के पहले उनको स्टेज पे देखना और उनका जो फिजिक है किस लेवल पे आई है ये एक साल के बाद, वो देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड हो bhuwan chauhan को स्टेज पे देखने के लिए मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। फिलहाल अभी ख़त्म, ये पे ख़त्म करते हैं दोस्तों इस वीडियो को। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए दोस्तों इस वीडियो को। Thank you for watching.